हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो अपने रीजनिंग में आज नया टॉपिक करेंगे, ठीक है? न्याय वाक्य यानी सिलोजम्स, ये क्या चीज होती है इसके बारे में हम थोड़ा सा समझते हैं। पहली चीज तो इसमें जो भी आपको दे रखा हो, जिसमें इसमें दो चीजें दे रखी होगी आपको, क्या? एक तो होगा कथन, एक होगा निष्कर्ष, ठीक है ना। आपको जो कथन दे रखा है उसको सौ परसेंट क्या मानना है? सत्य मानना है, यानी ट्रू मानना है। जो भी आपको कथन दे रखा है, हो सकता है वो कथन में कुछ भी दे दे, आपको बोल दे सभी कुत्ते बिल्ली है, सभी बिल्ली गधे है, सभी गधे गाय है, कुछ भी बोल दे, आपको उसको हमेशा क्या मानना है? हंड्रेड परसेंट सत्य मानना है, सच मानना है, ठीक है ना। उसको बिल्कुल आप क्या मानोगे? ट्रू मानोगे, एकदम सच मानोगे, चाहे कोई भी कथन दे रखा हो। उसके बाद बात आती है कि इसमें होता क्या है, करना क्या आपको। तो इसमें जो भी कथन दे रखा होगा उसका सबसे पहले डायग्राम आना जरूरी है, ठीक है ना। जो भी कथन दे रखा हो उसका हम एक वेन डायग्राम बनाएंगे, है ना, एक डायग्राम होगा, वो आपको करना जरूरी है कि उसका डायग्राम कैसे बनता है, ठीक है ना। जैसे इसमें होगा क्या, इसमें कुछ चीजें होती है। जैसे पहली चीज मैंने दे रखी है कि सभी ए बी है, ये आपका है कथन। तो पहली बात आती है कि मैं इसका डायग्राम कैसे बनाऊं। तो इसके डायग्राम आपको दो टाइप से बनाने हैं, ठीक है ना। किस दो टाइप से बन सकते हैं, आपकी इच्छा आप कौन सा बनाना चाहिए। इसमें बोला सभी ए, यानी जितने भी क्या आपके पास ए है वो सारे के सारे किस में आ जाएंगे, बी के अंदर आ जाएंगे। अगर आपके कथन के डायग्राम बिल्कुल सही बन गया तो क्वेश्चन में बिल्कुल भी क्या कोई डिफिकल्टी नहीं होगी ना। तो इसको आप या तो ऐसे बना लो कि सभी ए क्या है इसके अंदर बी आगे, या दूसरा आप ऐसे भी बना सकते हो, इसका मतलब भी क्या होता है बी। इसके बनाने का कारण क्या है भाई कि ए के ऊपर बी आ रहा है ना, और ए के ऊपर बी हम ब्लैक बोर्ड इस पर कैसे लिखेंगे, बोर्ड पर नहीं लिख सकते कि भाई ए के ऊपर बी कैसे, तो उसी लिए हम क्या करते हैं इसको साइड में से निकालते हैं। इसका मतलब यही होता है कि सारे के सारे ए किस में आगे, बी में आगे। ये डायग्राम आपका पहला किसका बन गया, सभी ए बी है।
दूसरा आपका पूछ ले कि कुछ ए बी है, कुछ ए बी है, इसका डायग्राम कैसे बनेगा? यह आपका बिल्कुल ए आ गया, ठीक है। अब इसने क्या बोला है कि कुछ ए है जो आपके क्या है बी, कौन सा भी हिस्सा ले लो, जैसे मैंने ए का ये हिस्सा ले लिया और मैंने बोल दिया कि ये मेरा क्या है बी। आप बोलोगे कौन सा ए बी है, भाई ठीक है आपने डायग्राम बना लिया, उसमें क्रॉस कर दिया, लेकिन इसमें मुझे पता नहीं चल रहा कि कौन से ए को आपने बी लिया है, तो हम उसको क्या कर देंगे, डार्क लाइन से ऐसे कर दो। अब आपको पता चल गया नहीं कि कौन से वाले के बारे में बोला गया है, इस वाले के बारे में, ठीक है। उसके अलावा देखो इसमें और क्या हो सकता है, दो चीज हो गई। तीसरी देखो, मैंने बोल दिया कि कोई भी, कोई भी ए बी नहीं है। ये सारे के सारे डायग्राम आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये पूरा टॉपिक डायग्राम, डायग्राम पर ही बेस्ड होगा, ठीक है ना। पूरा खेल इसमें किसका है, जो आपके डायग्राम दे रखे हैं या जो आप बनाओगे, कथन आपको दे रखा होगा, उन कथनों का आपको क्या बनाना है, डायग्राम, ठीक है। डायग्राम बनते ही बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसका कैसे बनाओगे, कोई भी ए बी नहीं है, मतलब ए और बी का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, नहीं है तो फिर अपने भी नहीं बनाएंगे कोई संबंध। ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, क्या इनके बीच में कोई रिलेशन है क्या? बिल्कुल नहीं है, यानी ये किसका बन गया, कोई भी ए बी नहीं है। अब देखो और क्या हो सकता है, चौथा आपके आ सकता है कि कुछ ए बी नहीं है, कुछ ए बी नहीं है। इसका कैसे बनाओगे, सेम ही वैसा बनाओगे, कैसा, जैसा हमने बोला था कि कुछ ए बी है। डायग्राम वही बनाओगे, बस आपको ये देखना है कि जो ये वाला हिस्सा होगा ये आपका क्या नहीं है, इसमें बी नहीं है, ठीक है ना। ये वाला हिस्सा इसमें क्या नहीं है, बी नहीं है। मोस्टली ये चार टाइप के ही होते हैं डायग्राम बनाने, इनके अलावा कुछ और होगा तो वो भी हम साथ साथ में देखते जाएंगे। अब बात आती थी, ये तो थी सारी कथन की, अब मैं बात करूं कि इसके निष्कर्ष कैसे निकालूं मैं, ठीक है ना। मेन सारा खेल निष्कर्ष का ही तो है। तो पहली चीज देखो, अब इसमें एक चीज और हो सकती है, क्या हो सकती है कि मैंने पहले डायग्राम में एक तो बात बोल दी कि सभी ए बी है, बिल्कुल बोल दी। इसी के अंदर मैंने एक दूसरी चीज ये बोल दी आपको कि सभी बी ए है।
ठीक है ना। और मैंने स्टार्टिंग में ही क्या बताया कि जो भी कथन आपको दे रखा है उसको आपको क्या मानना पड़ेगा, सारे के सारे सत्य मानना पड़ेगा ना, सौ परसेंट सत्य। इसमें ये निष्कर्ष में है, ठीक है ना। ये निष्कर्ष में पहला क्या दे दिया मैंने कि सभी बी ए है, तो आप बताओ ये सही होगा या गलत होगा। तो हमने कथन में क्या देखा था कि सभी ए अपने क्या है, बी है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन सभी बी ए है ऐसा मैंने कहीं बोला क्या? कथन के अलावा ना तो अपने को अपना दिमाग लगाना है, ना जो रियलिटी होती है वो देखनी है, अपने को बस कथन को ही क्या मानना है, सौ परसेंट सत्य मानना है, ठीक है ना। तो इसमें अगर मैं पहले में ये बोलूं क्या था, सभी बी ए है, तो क्या ये सही होगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा। आप बोलोगे कैसे कि भाई सभी ए वाले तो बी में आ गए, लेकिन बी का ये हिस्सा ए में आ रहा है क्या? बिल्कुल नहीं आ रहा, नहीं आ रहा तो ये निष्कर्ष आपका क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है ना। और आपको डायग्राम दो बनाने हैं हर क्वेश्चन में, जब तक आपकी अच्छी तरह प्रैक्टिस ना हो जाए। आप एक तो वास्तविकता वाला और एक काल्पनिक, दोनों डायग्राम बनाओगे, ठीक है। उन दोनों डायग्राम से ही आपको पता चलेगा कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। तो इसमें ये गलत हो गया, लेकिन मैं बोलूं कुछ ए बी है इसके अंदर, तो बिल्कुल है भाई, सभी ए बी के अंदर आ रहे हैं तो उसमें कुछ भी आ जाएगा, ठीक है। ये चीजें थी आपके। अब देखो इसमें और क्या निकालोगे आप, वो देखते हैं क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं कि और इसके अंदर क्या आ सकता है। पहला क्वेश्चन यानी कथन दे रखा आपको, सभी खंबे होटल है, कैसे बनाओगे? खंबे को कैसे लिख दो, उसके अंदर क्या बना दिया आपने, होटल बार, ठीक है ना। सभी खंबे, खंबा किससे कवर हो गया, होटल से, ठीक है ना। जो कथन दे रखा है उसका आप डायग्राम बना दो। दूसरा, कोई भी होटल क्या नहीं है, घर नहीं है। कोई भी होटल क्या नहीं है, घर नहीं है। ये चीज आपको दे रखी है किसमें, कथन में। अब हम और समझते हैं इसको गहराई से कि क्या हो सकता है। पहले आते हैं निष्कर्ष में, ठीक है ना। निष्कर्ष में पहला क्या दे रखा है, कुछ होटल घर है क्या। अब देखो इसने साफ साफ यहां क्या बोल दिया कि कोई भी होटल ऐसा नहीं है जो घर हो, ठीक है ना। तो इसमें भी हो सकता है क्या कुछ होटल घर है, बिल्कुल नहीं होगा। जब कोई नहीं तो कुछ नहीं भी होगा, ठीक है, कुछ खंबे होटल है क्या? सारे के सारे खंबे होटल आ रहे हैं, तो कुछ खंबे तो होटल अपने आप हो जाएंगे, होंगे कि नहीं होंगे? अगर मैं ये बोल दूं कि भाई आप जितने भी फल लेके आए मार्केट से वो सारे के सारे गले हुए हैं, ठीक है ना, क्या बोल दिया मैंने? ऐसे मान लो कि आप आम लेके आए हो, मैंने आपको ये बोल दिया कि सारे के सारे आम क्या है उसमें गले हुए है, यानी खराब है। फिर मैं आपको पूछूं कि इनमें से कुछ आम खराब है, तो आप सत्य बोलोगे या असत्य है? बिल्कुल सत्य बोलोगे, वही चीज है। तो इसका जो आपका आंसर क्या हो जाएगा कि केवल निष्कर्ष सेकंड फॉलो करता है, मतलब सत्य है। पहला गलत है, दूसरा सही, ठीक है ना, सीधी सी चीज है। जैसे जैसे क्वेश्चन में जो जो पूछता जाएगा वो वो अपने साथ में करते जाएंगे, ठीक है। अब तक जो आपको बेसिक बताया, पहला क्वेश्चन पूरा का पूरा उसी पे है। आगे चलते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अब इसने कथन में क्या दे दिया कि सभी पेड़ आपके क्या है, फल है। ये पेड़ है, सारे के सारे पेड़ किस में आ गए, फल में आ गए। सभी फल जड़े हैं, सभी फल किस में आ जाएंगे, जड़ों में आ जाएंगे। एक चीज और याद रखनी है, साथ साथ में आप अलग से लिखते भी जाना इन चीजों को ना, जो आपको चीजें बेसिकली याद रखनी है, और फिर आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाओगे वो चीज आपके दिमाग में अपने आप क्या हो जाएगी, सेट हो जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि कभी भी अगर हम अंदर से बाहर जाएं तो वो चीज हमेशा सौ परसेंट सत्य होती है। क्या चीज बोली मैंने कि कभी भी, कभी भी अंदर से बाहर जाने पर, अंदर से बाहर जाने पर वो कथन हमेशा क्या होता है, सत्य होता है, हमेशा सत्य होता है। इस केस में अगर मैं आपको सभी के केस में पूछूं, आल वाला, ठीक है ना, सभी के केस में अगर आप अंदर से बाहर जा रहे हो तो वो चीज आपको क्या होगी, हंड्रेड परसेंट सत्य होगी। आप बोलोगे सर मजा नहीं आया इसमें, तो समझ में ही नहीं आया लाइन से ना, तो लाइन से नहीं समझ में आया, आप पहले इसमें आओ। अगर मैं ये बोलूं कि सभी पेड़ फल है, अंदर से बाहर जा रहे हैं क्या, पेड़ कहां पर है डायग्राम में, अंदर की साइड, जा कहां रहे हैं अपने, बाहर की तरफ यानी फल की तरफ। तो क्या ये चीज सत्य है? आप बोलोगे बिल्कुल सत्य है। क्यों सत्य है? क्योंकि आपने ही लिखवाया है क्या कि कभी भी अंदर से बाहर जाने पर वो चीज हमेशा सत्य होगी। किसके लिए? ऑल के लिए, यानी सभी के स्टेटमेंट के लिए। तो बिल्कुल सही है। अगर मैं आपको पूछ लूं सभी फल जड़े है क्या? तो आप बोलोगे ये भी बिल्कुल सही है। क्यों सही है? क्योंकि इसमें भी अंदर से बाहर जा रहे हैं। लेकिन अगर मुझे बाहर से अंदर आना हो, वो भी किसके लिए? सभी के लिए। अगर बाहर से अंदर आना हो या अंदर आए तो वो क्या होता है? असत्य होता है। कैसे? जैसे मैंने पूछ लिया आपको, क्या सभी फल पेड़ है क्या? आप बोलोगे ये तो फल यानी सेकंड से फास्ट में आ रहे हैं, मतलब है बाहर से अंदर आ रहे हैं, तो ये चीज आपकी क्या हो जाएगी? गलत हो जाएगी। और कोई चीज जब तक 100% सत्य साबित ना हो तब तक आप उस पर राइट का चिन्ह नहीं लगाओगे, है ना। उसमें आगे आइदर और भी आएगा, उनकी कंडीशन क्या होती है वो भी देखेंगे, ठीक है। अब इसमें देखो आप निष्कर्ष में आओ, ये दोनों पॉइंट आप अलग से लिख लेना कहीं भी, ठीक है। अपना डायग्राम बनाया अभी तक कौन सा, ये वाला। इस डायग्राम के अकॉर्डिंग अपने देखते हैं कि निष्कर्ष में क्या दे रखा है। पहला आपको दे रखा है कि सभी पेड़ जड़ है। पेड़ कहां पर है? अंदर की तरफ। जड़ कहां है? बाहर की तरफ। क्या दे रखा है? सभी दे रखा है, मतलब है ऑल दे रखा है। जा कहां रहे हैं? अंदर से बाहर की तरफ। और एक ही चीज लिख-, लिखवाई थी, सभी के लिए अंदर से बाहर जाने पर वो चीज क्या होगी आपकी? 100% सत्य होगी। यानी इस पर कौन सा चिन्ह लगाओगे आप? राइट का लगाओगे, ठीक है ना। अब इसमें तो सीधे दे रखे, एग्जाम में आपके ऐसे ऑप्शन क्या आएगा कि केवल पहला सत्य है, केवल दूसरा सत्य है, पहला या दूसरा सत्य है, पहला दूसरा दोनों है, या दोनों में से कोई नहीं। ऐसे ऑप्शन आते हैं। हो सकता है चार निष्कर्ष हो तो ऑप्शन में कुछ और आ जाए, ठीक है ना, ऑप्शन को देख के करोगे। दूसरा है सभी जड़ क्या है? पेड़ है। एक ही चीज हमने तो दिमाग में बिठाई है कि सभी से सभी के लिए अंदर से बाहर जाए तो सत्य है, बाहर से अंदर आए तो असत्य है, यानी क्रॉस का निशान। जड़ कहां पर है? बाहर है। पेड़ कहां पर है? अंदर है। तो क्या कर देंगे? गलत कर देंगे। क्या दे रखा है इंग्लिश में कि all the roots are trees, ठीक है ना, सभी जड़े क्या आपके ये है पेड़, बिल्कुल नहीं है, तो ये हो गया गलत। तीसरा देखो, कुछ जड़ पेड़ है, ठीक है ना, इंग्लिश में है सम रूट्स आर ट्रीज। अब आता है कुछ के लिए क्या रूल होता है, किसके लिए? कुछ के लिए।
कुछ के लिए अगर हम बाहर से अंदर आए तो वो चीज होती है सत्य। बाहर से अंदर या अंदर से बाहर, कोई भी केस हो, या अंदर से बाहर, दोनों के लिए वो चीज क्या होगी आपकी, हमेशा सत्य होगी। समझ में आया? चाहे आपको अंदर से बाहर जाना पड़े, चाहे आपको बाहर से अंदर जाना पड़े। किस कंडीशन की बात हो रही है? कंडीशन हो जब आपके कुछ दे रखा हो, क्या दे रखा हो? कुछ, तो वो चीज आपकी हमेशा क्या होगी? सही होगी, ठीक है ना। तो तीसरा निष्कर्ष में क्या दे रखा है कि इस कुछ जड़ पेड़ है, आप कहां जा रहे हो? बाहर से अंदर की तरफ, लेकिन साथ में दे रखा आपको सम यानी कुछ, तो वो चीज आपके क्या हो जाएगी? बिल्कुल सही हो जाएगी। आई बात समझ में? अब चलते हैं चौथे पॉइंट पर। सभी फल पेड़ है, क्या दे रखा आपको? सभी दे रखा है। फल कहां पर है? ये रहा। पेड़ कहां पर है? ये। कहां जाना है? बाहर से अंदर आना है, और बाहर से अंदर का सभी के केस में क्या होता है? गलत होता है, ठीक है ना। इसीलिए बोल रहे थे जो पॉइंट आपको लिखवाए हैं उनको अलग से लिख लेना, प्रैक्टिस करना बार बार, फिर अपने आप दिमाग में बैठ जाएगा, फिर आपको ये याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो इसके लिए आपका क्या हो जाएगा? पहला और तीसरा तो सही है, बाकी कौन क्या है? सब गलत है। तो क्या लिखोगे? केवल पहला व तीसरा सत्य है। आई बात समझ में? चले नेक्स्ट पर, आगे देखो। आगे आपको क्या दे रखा है? कथन दे रखा है कुछ फल पेड़ है। बस डायग्राम का याद रखना कि डायग्राम आपका सही होना चाहिए। कुछ फल क्या दे रखे हैं? पेड़। कोई भी फल क्या नहीं है आपके, जड़ नहीं है। अब इसका ये तो हो गया वास्तविक डायग्राम, कौन सा? रियल। अब एक इसका आप क्या बनाओगे? काल्पनिक बनाओगे। और कोई चीज अगर आपको ये समझ में ना आए कि मैं कैसे करूं, तो अगर आप स्टार्टिंग में क्या कर सकते हो, वास्तविक और काल्पनिक दोनों डायग्राम बनाओगे, लेकिन आपको एग्जाम में दोनों नहीं बनाने, ठीक है ना, वहां दोनों नहीं बनाने, दिमाग में बनाना है दूसरा डायग्राम। यहां बना के बता रहे हैं ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। इसमें क्या और कोई पॉसिबिलिटी है क्या बनाने की? जैसे मैंने बोल दिया सभी फ-, क्या था, कुछ फल पेड़ है, ये लो, उसके बाद था कोई भी फल जड़ नहीं है, तो क्या कुछ पेड़ जड़ हो सकते हैं क्या? भाई बिल्कुल हो सकते हैं। उसने हमें ये बोला है कि फल और किसमें जड़ में कोई संबंध नहीं होना चाहिए, इसके बीच में कोई संबंध नहीं है। तो ये दोनों डायग्राम बन सकते हैं ना। अब दोनों डायग्राम बनने के बाद ये देखना है कि जो निष्कर्ष दे रखा है वो दोनों में अगर सत्य होगा ना तभी वो सत्य माना जाएगा। दोनों में अगर वो सही है तभी सही माना जाएगा। कथन इंग्लिश में क्या दे रखा था? Some trees are fruits, any fruits is not a root. पहला देखो, कुछ फल पेड़ है, कुछ फल क्या है? पेड़ है। मैंने बोला था कुछ के लिए चाहे अंदर से बाहर जाओ चाहे बाहर से अंदर आओ, वो चीज हमेशा आपकी क्या होगी? सही होगी, है ना। तो पहली चीज आपके सही है। सम फ्रूटीज आर ट्रीज। आप बोलोगे दोनों में चेक करो ना, आपने भी बोला कि दोनों में चेक करना है, तो चलो दोनों में चेक कर लेते हैं। सभी फल पेड़ है क्या इसमें? सॉरी, कुछ कुछ फल पेड़ है क्या? बिल्कुल है, अंदर से बाहर या बाहर से अंदर कहीं जाओ, सही। इसमें भी कुछ फूल फल पेड़ है क्या? बिल्कुल है, दोनों सही। दोनों डायग्राम में अगर चीज सही हो रही है तो वो आपकी क्या मानी जाएगी? बिल्कुल ट्रू मानी जाएगी, सही। ये लो पहली सही। दूसरा देखो क्या दे रखा है, कुछ फल जड़ नहीं है, some fruits are not roots. कुछ फल, ये रहा फल, जड़ नहीं है। उसने जब साफ साफ बोल रखा है कि कोई फल जड़ नहीं है तो कुछ का तो फिर मतलब ही नहीं निकलता। बिल्कुल सही है ना। तो ये क्या हो जाएगा आपका? दूसरा भी बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी यहां पर भी देखो कुछ फल जड़ नहीं है और यहां भी नहीं है, ठीक है ना। अब मैं ये बोलूं आपको कि भाई कहीं पर भी बारिश हो रही है, ये बोल दें कि पूरे भारत में कहीं भी बारिश नहीं है, ठीक है ना। फिर मैं पूछूं क्या राजस्थान में बारिश है क्या? आप बोलो, मैं ये लिखूं कि राजस्थान में बारिश नहीं है, सही है या गलत? आप बोलोगे सही है। किस बेस पर? कि पूरे भारत में ही जब बारिश नहीं है तो राजस्थान भी कहां गया? इंडिया में आ गया, तो उसमें भी बारिश नहीं होगी। वही चीज है, जब कोई भी जड़ फल नहीं है तो कुछ जड़ भी क्या नहीं होगा? फल नहीं होगा। दोनों में सही हो रहा है, दोनों में सही मान लिया। तीसरा देखो, कुछ जल जड़ है, ठीक है ना, कुछ फल जड़ है। देखो कुछ है क्या फल? तो आप देखोगे ये रहा फल, ये रहा जड़, क्या कुछ फल जड़ है क्या? आप बोलोगे बिल्कुल नहीं है। क्या इसमें है? इसमें भी नहीं है। दोनों में ही गलत, तो वो चीज वैसे ही भी क्या हो गई? गलत हो गई। तो इसका आप आंसर क्या बताओगे? केवल पहला व दूसरा सत्य है, ठीक है ना, only true for first and second, बाकी कितना है तीसरा है वो क्या हो गया आपका, गलत हो गया। आई बात समझ में? चौथे क्वेश्चन पर आगे देखते हैं। आगे दे रखा आपको कुछ पेड़ फूल है, कुछ पेड़ क्या दे रखे हैं भाई, फूल दे रखे हैं। सम ट्रीज आर फ्लावर्स, ठीक है, कुछ फूल जड़ दे रखी है, ये लो कुछ फल जड़ दे रखी है। सम फ्लावर्स आर रूट्स। आगे है कुछ जड़ क्या है, तने है, कुछ जड़ क्या दे रखी है, तने है, यानी सम रूट्स आर स्टेम्स। ये आपके बन गया। क्या मैं इसको दूसरा डायग्राम भी बना सकता हूं? ये तो आपका वास्तविक हो गया। दूसरा कौन सा, कुछ पेड़ मैंने क्या बना दिए, फूल बना दिए, बिल्कुल सही है। कुछ फूल मैंने क्या बना दिए, जड़, तो हो सकता है वो फूल के अंदर भी आ जाए, है ना, उसके अंदर भी तो आ सकता है। कुछ जड़े क्या है, तने हैं, इसके अंदर क्या आ जाएगी, ये हो सकता है पूरा यहां जाए, तो ये डायग्राम भी बन सकता है, ठीक है ना। तो इसका देखो कैसे देखोगे। निष्कर्ष में पहला है कुछ पेड़ तने नहीं है, some trees are not stem, कुछ पेड़ तने नहीं है। आप बोलोगे इसमें तो बिल्कुल सही बैठती है ये बात, लेकिन इसमें देखो कुछ पेड़ तने नहीं है, सही है क्या, गलत है। और कोई भी चीज अगर एक डायग्राम में भी गलत है तो वो क्या मानी जाएगी आपकी, गलत मानी जाएगी, ठीक है ना। इसीलिए मैंने बोला था दोनों डायग्राम आपको याद रखने हैं, एक आपको कॉपी में लिखना है, एक अपने दिमाग में सेट करना है। और सेट कैसे होंगे, जितनी प्रैक्टिस करोगे उससे, ठीक है। आगे देखो कुछ जड़ फूल नहीं है, कुछ जड़ तो क्या है, फूल है, लेकिन बाकी है या नहीं है हमें नहीं पता। Some roots are not flowers, और जो चीज हमें नहीं पता हम उसको कैसे मान सकते हैं ना, उसको हम क्या मान सकते हैं, बिल्कुल नहीं मान सकता, ठीक है। इसका देखो यही होता है, जैसे आपके आसपास में कोई भी गांव है तो हम वहां बादल देख के क्या बोलते हैं कि वहां बारिश होने की संभावना है। अगर मैं ये बोलूं कि वहां बारिश होने की संभावना है, पॉसिबिलिटी, तो वो चीज बिल्कुल सही है कि भाई बादल है तो बारिश होने की संभावना होगी। लेकिन अगर मैं ये बोल दूं कि वहां बारिश हो रही है तो वो चीज क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। क्यों गलत हो जाएगी? क्योंकि यहां बैठे बैठे हमें नहीं पता चल रहा कि दूसरे गांव में बारिश हो रही है या नहीं हो रही। तो पॉसिबिलिटी यानी संभावना के लिए वो चीज हमेशा सही होती है, और अगर आपको हंड्रेड परसेंट सत्य पूछे तो वो चीज क्या होती है आपकी गलत। अब इसमें इतना तो पता है कि कुछ जड़ है जो फूल नहीं, फूल है, लेकिन बाकी जड़ फूल है या नहीं है ये हमें कन्फर्म नहीं पता। कन्फर्म नहीं पता तो वो चीज क्या होगी, गलत होगी। तो इसमें क्या हो जाएगा, फर्स्ट व सेकंड दोनों ही असत्य है। आई बात समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगे आपको क्या दे रखा है, डायरेक्शन दे रखी है आपको फाइव से ट्वेल्व तक। In each of the following questions two statements are given and then two conclusions first and second are given, which logical can be drawn out as per the statement. यानी कौन सा इनमें से जो आपको ऑप्शन दे रखा है उसमें से कौन सा सत्य है आपको ये बताना है, ठीक है ना। हिंदी में क्या दे रखा है कि नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में दो कथन दिए गए हैं। आगे क्वेश्चन होंगे पांच से बारह तक है, उन सब में क्या होगा, दो कथन दे रखे होंगे आपको, ठीक है, जिनके बाद दो ही निष्कर्ष फर्स्ट व सेकंड दिए गए हैं। तो दोनों कथनों के अनुसार कौन सा निष्कर्ष तर्क संगत निकाला जा सकता है, आपको बस ये बताना है कि उन दोनों में से कौन सा सही है या कौन सा गलत है। उनके जो आप आंसर दोगे वो इन चार के बेस पर दोगे। यदि केवल निष्कर्ष फर्स्ट सही हो तो ए नंबर ऑप्शन, यदि केवल निष्कर्ष सेकंड सही हो तो बी नंबर ऑप्शन, यदि दोनों निष्कर्ष सही है तो सी नंबर, और दोनों गलत है तो डी नंबर। तो देखें क्वेश्चन देखते हैं। पहला देखो, कथन में दे रखा है सभी हाथी क्या है आपके, शेर है। All the elephants are lion बना दो। सभी हाथी को मैंने क्या बना दिया, शेर बना दिया। ये लो, सभी शेर किसके अंदर है, बंदर के अंदर है। ये लो, ये होगा आपकी रियलिटी। दूसरा डायग्राम क्या बन सकता है, ये भी आपका बन सकता है, बन सकता है ना, बिल्कुल बन सकता है। All the lions are monkeys, ठीक है ना, दोनों डायग्राम मैंने बना दिए। अब निष्कर्ष में पहला देखो, सभी हाथी बंदर है। क्या सभी हाथी बंदर है? All the elephants are monkeys. कैसे पता करोगे कि भाई हाथी कहाँ है, अंदर की साइड, मंकीज यानी बंदर कहाँ है? बाहर की साइड। अंदर से कहाँ जा रहे हैं? बाहर की तरफ। और दे क्या रखा है अपने को? ऑल दे रखा है यानी सभी। तो अगर हम अंदर से बाहर की ओर जा रहे हैं तो ये आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो पहला निष्कर्ष आपका क्या हो गया? बिल्कुल सही हो गया। अब बात आती है दूसरे में, सभी कुछ बंदर हाथी है। बंदर हाथी का संबंध देखें तो बंदर बाहर हाथी अंदर, यानी बाहर से कहां आ रहे हैं? अंदर की तरफ है। और जब कभी भी कुछ के लिए बाहर से अंदर की तरफ आए तो वो चीज भी आपकी क्या होती है? सही होती है। सम मंकीज आर एलिफेंट। तो इस क्वेश्चन के लिए मैं क्या बोल सकता हूं कि दोनों ही सही है, ठीक है ना। मतलब कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? यहां से देखोगे दोनों निष्कर्ष सही है, मतलब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो इसका कौन सा हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी। दोनों सत्य है तो कौन सा हो गया? सी नंबर हो गया। आगे देखते हैं, कथन दे रखा है कुछ किताब खिलौने हैं। कुछ किताब क्या बना दी मैंने? खिलौने। आगे है कोई खिलौना दवात नहीं है, none of a toy is an ink point, ठीक है ना। और पहला था सम बुक्स आर टॉयज। तो देखते हैं कोई भी खिलौना क्या नहीं है? दवात नहीं है। ये लो। दूसरा कैसे डायग्राम बनाओगे? वही चीज, कुछ किताबें तो आपकी क्या होगी? खिलौने के अंदर आ गई, लेकिन आगे दे रखा है कोई खिलौना दवात नहीं है। चलो खिलौना तो नहीं है लेकिन किताब तो हो सकती है ना दवात। भाई इसके बारे में तो हमें नहीं दे रखा कि है या नहीं है, तो हो भी सकता है। सकना सकता ये सब किस में आता है? पॉसिबिलिटी में आता है ना। मे का कहीं भी ऑप्शन आ जाए, संभावना, और संभावना में वो चीज क्या होती है? सही होती है। पहला आओ निष्कर्ष में क्या दे रखा है आपको? कुछ किताबें दवात नहीं है, some books are not ink points, है ना। कुछ किताबें कहां पर है? ये रही। ये क्या आपकी दवात है या नहीं है? अब एक चीज बताओ, उसने क्या बोला था कि कोई भी खिलौना क्या नहीं है? दवात नहीं है ना। तो इसका मतलब ये खिलौना जो किताबें थी क्या ये दवात होगी? आप बोलोगे बिल्कुल नहीं होगी। नहीं होगी तो ये पहला क्या हो गया आपका? गलत हो गया। पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है। दूसरे में देखें, कुछ किताबें दवात नहीं है, बिल्कुल है ना, देखो कुछ किताबें दवात नहीं है तो ये चीज क्या हो रही है आपकी, सही हो रही है। दूसरा क्या दे रखा है, कुछ खिलौने किताब है, कुछ खिलौने हैं जो क्या दे रखा है आपके, किताबें हैं, इसमें भी सही, और कुछ खिलौने किताबें हैं इसमें भी सही। अगर दोनों में सही तो वो चीज क्या मानी जाती है आपकी, सही मानी जाती है। तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर क्या आ गया, पहला व दूसरा दोनों सही है। और पहला और दूसरा दोनों सही कब होगा, जब ऑप्शन नंबर सी हो। कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। तो इसमें भी क्या आ जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा सिक्स के अंदर। चले आगे सेवन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें क्या दे रखा है कि सम स्कूटर्स आर ट्रक्स, कुछ स्कूटर क्या दे रखे हैं आपको, ट्रक दे रखे हैं। ये लो, कुछ स्कूटर क्या बना दिया मैंने, ट्रक बना दिया। सभी ट्रक क्या दे रखी है, ट्रेनें हैं। जितने भी ट्रक हो गए सब के सब क्या होगी आपकी, ट्रेनें हैं, ठीक है ना। दूसरा क्या बन सकता है भाई इसका, यही अब हो सकता है ये इसके भी बार बार पूरा हो, है ना, पॉसिबिलिटी वाला ये है। अब देखो इसमें कैसे करोगे, आल ट्रक्स आर ट्रेन्स, निष्कर्ष में पहला क्या दे रखा है आपको, कुछ स्कूटर ट्रेनें हैं, सम स्कूटर्स आर ट्रेन्स, कुछ स्कूटर क्या ट्रेनें हैं, क्या स्कूटर कहां पर है, ये रहा, ट्रेनें कहां पर है, ये, क्या इसके अंदर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, इसके अंदर भी आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, दोनों में सही तो वो चीज क्या हो जाएगी आपकी, राइट हो जाएगी, यानी सही, ठीक है ना। दोनों में से एक में भी गलत तो वो चीज गलत मानी जाएगी, दोनों में गलत तो वो चीज वैसे ही गलत हो जाएगी, और दोनों सही तो वो चीज सही मानी जाएगी। दूसरा है को, कोई भी ट्रक स्कूटर नहीं है, कोई भी ट्रक है जो स्कूटर नहीं है, क्यों नहीं है, ये वाला बिल्कुल हो रहा है, इसमें तो सही है और इसमें क्या आपका पता नहीं, कंफर्म नहीं, ठीक है ना। तो इस चीज को आप क्या मानोगे, गलत मानोगे, ठीक है ना, क्या मानोगे, गलत। तो इसके अकॉर्डिंग आपका क्या हो गया कि ओनली कौन सा फॉलो है, सत्य है, पहला। और पहला किसमें हो रहा था, ए ऑप्शन में था क्या, केवल निष्कर्ष पहला सही हो तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा। तो इसमें क्या आ गया, ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो गया। चले आगे नेक्स्ट देखते हैं।
इसमें दे रखा है कुछ पत्थर क्या है आपके ईंटे है कथन में, सम स्टोन्स आर ब्रिक्स, कुछ ईंटे पेड़ है, some bricks are trees. Diagram बनाना है, बिल्कुल बना लो। कुछ पत्थर क्या दे रखी है, ईंटे दे रखी है, आई से डिनोट कर दो। कुछ ईंटे क्या दे रखी है आपको, पेड़ दे रखा है। क्या मैं इसको दूसरा डायग्राम, यहाँ पत्थर लिख लेना, यहाँ पेड़, दूसरा भी बना सकता हूं। कैसे कि ये जो कुछ पत्थर है वो तो क्या होगी आपकी ईंटे, और ये भी पेड़, ठीक है ना। दो डायग्राम हो गए, एक तो वास्तविक हो गया और एक काल्पनिक हो गया, ठीक है। अब इसमें देखो आपको क्या पूछा है उसके अकॉर्डिंग देखते हैं। पहला आपको पूछा है कुछ पत्थर पेड़ है, सम स्टोन्स आर ट्रीज, कुछ पत्थर पेड़ है। पत्थर कहां पर है, ये रहा। पेड़ कहां पर है, ये रहा। है क्या, बिल्कुल नहीं है। इसमें है क्या, है। लेकिन एक में भी गलत तो वो चीज क्या मानी जाती है आपकी, गलत मानी जाती है। ये हमने सीखा था कि एक में भी गलत हो तो वो चीज क्या मानी जाएगी, गलत मानी जाएगी। दूसरा देखो, कुछ पेड़ ईंटे हैं, सम ट्रीज आर ब्रिक्स, कुछ पेड़ क्या ईंटे है क्या, इसमें तो कुछ पेड़ ईंटे बिल्कुल आ रही है, इसमें भी कुछ पेड़ क्या आ रही है, ईंटे आ रही है। दोनों में सही तो वो चीज क्या मानी जाएगी आपकी, सही जाएगी। यानी इसमें क्या हो गया, केवल सेकंड क्या है आपका सत्य है, केवल निष्कर्ष सेकंड सत्य है, मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा इसमें, बी हो जाएगा। बी में ही था ना, केवल निष्कर्ष सेकंड सही हो किसमें, बी में, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कथन में दे रखा है सभी कार बिल्ली है, all the cars are cats, सभी कार पंखे हैं, all the cars are fans. चलो देखते हैं, सभी कार मैंने क्या बना दी, बिल्ली बना दी, और सभी कार को मैंने क्या बना दिया, पंखे भी बना दिया। ये लो, यानी क्या हो सकता है, सभी कार आपकी बिल्ली हो गई और सभी बिल्ली क्या हो सकता है आपके पंखे हो सकते हैं। ये पॉसिबिलिटी वाला है, ठीक है ना। निष्कर्ष में पहला देखो, कुछ पंखे बिल्ली है, सम फैंस आर केट्स, कुछ पंखे कहां पर है, ये रहा। बिल्ली है क्या, बिल्कुल है, कुछ पंखे बिल्ली है, इसमें भी बिल्कुल है, तो ये चीज आपकी क्या होगी, सही होगी। दूसरा, कुछ बिल्ली कार है, कुछ बिल्ली कार है क्या, इसमें भी है, इसमें भी है, दोनों में है, यानी कौन सा हो गया आपका, दोनों ही सही है, और दोनों सही होंगे तो ऑप्शन नंबर क्या था अपना, सी था।
तो इसमें क्या आ गया आपका? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखें, नेक्स्ट देखो, सभी चूहे बिल्ली है, स्टेटमेंट में दे रखा है all the mice are cats, कुछ चूहे खरगोश है, सम माइस आर रेबिट्स, ठीक है ना। कुछ बिल्ली खरगोश है क्या, और दूसरा कुछ बिल्ली चूहे है। तो पहले कथन जो दे रखा है उसका डायग्राम बनाते हैं, कैसे बनेगा। सभी चूहे क्या दे रखे हैं, बिल्ली है, ये लो सभी चूहे बिल्ली। कुछ चूहे आपको क्या दे रखा है, खरगोश दे रखा है, के से मान लो, ये लो खरगोश। सभी चूहे बिल्ली बन गए और कुछ चूहे हैं जो क्या है आपके खरगोश है। दूसरा चीज देखो, और इसके अलावा क्या था, कुछ चूहे क्या आपके खरगोश है, ये भी बन रहा है। दो डायग्राम बन रहा है। अब इसको चेक करते हैं कौन सा सही है। निष्कर्ष फर्स्ट में देखो, कुछ बिल्ली खरगोश है क्या, कुछ बिल्ली खरगोश है क्या, बिल्कुल है, ठीक है ना। इसमें कुछ बिल्ली खरगोश है क्या, बिल्कुल है। दोनों में सही तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, वो अपने आप सही हो जाएगा। दूसरा देखो, कुछ बिल्ली चूहे है, कुछ बिल्ली क्या चूहे है, बिल्कुल है, इसमें भी बिल्कुल है, तो ये भी क्या होगी आपका बिल्कुल सही। तो इसके अकॉर्डिंग आपका क्या हो जाएगा, पहला भी सही हो जाएगा और दूसरा भी सही हो जाएगा। दोनों सही हो तो ऑप्शन कौन सा था, सी नंबर का था। क्या गया इसमें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका। नेक्स्ट देखते हैं, कथन दे रखा है सभी लैंप हुक है, ऑल लैंप्स आर हुक्स। सभी लैंप को मैंने क्या बना दिया, हुक बना दिया, ये लो। कोई भी हुक क्या है, जलता नहीं है, कोई भी हुक क्या है, जलता नहीं है। Any hooks does not light, है ना, कोई भी जो आपका हुक है वह जलता नहीं है। तो निष्कर्ष में पहला देखो, कुछ लैंप जलते हैं, कुछ लैंप जलते हैं, क्या कंफर्म हो क्या, इसका भी दो डायग्राम बनेगा क्या, एक तो ये हो गया लैंप और हुक वाला, दूसरा क्या हो गया ये जलने वाला। अब क्या पूछा है सबसे पहले, कुछ लैंप जलते हैं, कुछ लैंप जलते हैं क्या भाई, नहीं जलते, क्योंकि कोई हुक ही नहीं जलता, तो हुक के अंदर ही सारे के सारे क्या है, लैंप है। तो पहला आपका क्या हो गया, बिल्कुल है गलत हो गया। सम लैंप्स आर लाइटिंग बिल्कुल नहीं है।
Any lamp does not light, कोई भी लैंप जलता नहीं है, बिल्कुल सही बात, इसमें भी और इसमें भी, ठीक है ना। तो दोनों में सही, तो मतलब वो चीज क्या मानी जाती है आपकी, सही मानी जाती है। यानी पहला गलत दूसरा सही। तो इसमें क्या हो जाएगा कि केवल सेकंड फॉलो करता है, यानी निष्कर्ष सेकंड ही सत्य है, और वो कौन सा था, ऑप्शन नंबर आपके बी था। तो इसमें क्या आ जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, आगे आपको दे रखा है कुछ फोन घड़ी है, सम फोन्स आर क्लॉक्स, कुछ फोन मैंने क्या बना दी, घड़ी बना दी। सभी घड़ी आपको क्या बना दिए, मोबाइल है, या क्या बना सकते हो दूसरा इसका डायग्राम, कुछ फोन क्या है आपके, घड़ी है, कुछ फोन किसमें आगे, घड़ी के अंदर आगे। सभी घड़ी क्या हो जाएगी आपके, मोबाइल हो जाएगा। सभी घड़ी आपके किसके अंदर आ गई, मोबाइल के अंदर आ गई, ठीक है ना। अब देखो पहला निष्कर्ष में क्या दे रखा है, ऑल मोबाइल्स आर वॉचेज, सभी मोबाइल घड़ी है। सभी मोबाइल घड़ी है क्या, सभी घड़ी तो मोबाइल है लेकिन ये नहीं है, तो क्या हो गया आपका, गलत हो गया, ठीक है। दूसरा है कुछ मोबाइल फोन है, कुछ मोबाइल फोन है क्या, बिल्कुल है। कुछ मोबाइल फोन है क्या, बिल्कुल है। यानी पहला तो आपका पूरा का पूरा क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और ऐसा कौन सा ऑप्शन था जिसमें केवल सेकंड निष्कर्ष सत्य निकलता है, वो था आपका ऑप्शन नंबर बी। तो क्या हो गया, आंसर बी आ गया। आगे देखो, अब आपको कथन दे रखा है, स्टेटमेंट, निष्कर्ष दे रखे हैं और उनके साथ ही आपको ऑप्शन दे रखे हैं। पहला क्या है देखते हैं, कुछ दरवाजे आम है, सम डोर्स आर मैंगोज। कुछ दरवाजे किसमें बना दिए मैंने, आम के अंदर। ये दरवाजा है, ये आम है। सभी आम क्या है आपके, केले है, सभी आम है केले। दूसरा क्या बन जाएगा, ए को घेर लेगा कौन, केला, और इनके साथ आपका क्या आ जाएगा, डी भी आ जाएगा। ऑल मैंगोज आर बनानाज, ठीक है ना। ये दोनों चीजें आपके हो गई। अब आप इसके अंदर देखो क्या करना है।
निष्कर्ष में पहला दे रखा है सभी केला आम है। क्या सभी केला आम है? बाहर से अंदर जा रहे हैं और चीज क्या है आपकी सभी है दे रखा है निष्कर्ष में, तो वो चीज आपको भी पता है क्या होगी, गलत होगी, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में यही सीखा था, ठीक है ना। क्या हो जाएगी वो चीज आपके, बिल्कुल गलत हो जाएगी। तो पहला क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा देखो, सभी दरवाजे केले हैं, सभी दरवाजे केले हैं क्या? बिल्कुल नहीं है। इसमें भी है क्या? बिल्कुल नहीं है। दोनों में गलत, तो वो चीज अपने आप क्या हो गई आपकी, गलत हो गई। आई बात समझ में? तीसरा देखो, कुछ दरवाजे केला है, कुछ दरवाजे केले है क्या? बिल्कुल है। इसमें कुछ दरवाजा केला है क्या? बिल्कुल है। दोनों में अगर कोई चीज सत्य है तो वो आपकी क्या मानी जाएगी? ऑलवेज ट्रू मानी जाएगी ना, हमेशा सत्य मानी जाएगी। नेक्स्ट देखो, कुछ आम दरवाजे है, सम मैंगोज आर डोर्स। कुछ दरवाजे मैंगो है क्या? कुछ आम दरवाजे है, कुछ आम दरवाजे बिल्कुल है ये वाला, इसमें भी आम क्या आ रहा है, दरवाजे आ रहा है, यानी ये भी सही। तो अब आपको आंसर वो चुनना है जिसमें आपको क्या दे रखा है कि केवल तीसरा व चौथा सही है, बाकी आपके क्या है, गलत है। तो देखो पहला ऑप्शन है पहला व दूसरा सही है, बिल्कुल नहीं। बी नंबर दे रखा आपको केवल थर्ड व फोर्थ सही है, तो यही आपका इसके अंदर आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कथन में दे रखा है सभी मोर चूहे हैं, सभी मोर को हमने क्या बना दिया, चूहा बना दिया। ये लो, कोई भी चूहा क्या नहीं दे रखा आपको, तोता नहीं दे रखा। तो पहला डायग्राम तो ये बन गया, इसका दूसरा डायग्राम कैसे बन जाएगा, एम को कौन घेर लेगा, सी, और ये क्या हो जाएगा, टी। तो क्या हो गया, any mouse is not a parrot, बिल्कुल सही है। सभी मोर चूहे हैं, बिल्कुल है, कोई भी चूहा तोता नहीं है, इसका भी हमने बना दिया। निष्कर्ष में आते हैं कौन सा हो सकता है। पहला देखो, कोई भी मोर क्या नहीं है, तोता नहीं है, कोई भी मोर तोता नहीं है। क्या मोर और तोते का कोई संबंध है? बिल्कुल नहीं है, तो मतलब ये बिल्कुल सही बोल रहा है।
बोल रहा है ना सही, बिल्कुल सही बोल रहा है। दूसरा देखो, कुछ चूहे मोर है, कुछ चूहे आपके किसके अंदर दे रखे हैं? मोर के अंदर। बाहर से अंदर की तरफ आ रहे हैं, शब्द दे रखा है सम यानी कुछ, तो वो चीज भी आपके क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आई बात समझ में? तीसरी चीज देखते हैं, कोई तोता मोर नहीं है, कोई भी तोता मोर है क्या? दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, तो ये चीज भी आपकी क्या है? बिल्कुल है सही हो जाएगी। चौथी चीज आपको क्या दे रखी है? कोई तोता चूहा नहीं है, कोई भी तोता क्या नहीं दे रखा? चूहा, बिल्कुल बात सही है, तो ये भी आपका सही होगा। यानी क्या हो गया आपके? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चारों के चारों सही हो गए, यानी बोल सकते हैं सभी सही है। ऐसा कोई ऑप्शन है? बिल्कुल है, कौन सा? सी नंबर। ठीक है, तो आज के लिए हम इतने ही क्वेश्चन करेंगे, कल मिलेंगे कुछ और क्वेश्चन के साथ, तब तक धन्यवाद।